Good morning students. कल मैं थोड़ा सा यूट्यूब सर्फ कर रहा था। आजकल फुर्सत ही नहीं मिलती है कभी इधर झांकने की। पहले कभी गाने भी सुन लिया करता था, तो वो भी अब बंद हो गया है। सारा समय स्टूडेंट्स के लिए वीडियो बनाने में निकल जाता है। रात को भी यही सोचता हूँ कल क्या वीडियो बनाना है। खैर, तो सोचा पहले कुछ एजुकेशनल वीडियो देख लूँ, लोग क्या कर रहे हैं, शायद वहाँ से कोई नया आइडिया मिल जाए। फिर सोचा थोड़ा हेल्थ पर भी कुछ देख लूँ, वहाँ भी शायद कोई नई चीज़ मिल जाए। तो मैंने वहाँ क्या देखा पहले वो शेयर करता हूँ। डॉक्टर भी हैरान, एक दिन में पेट की चर्बी घटी, मोर देन 5 मिलियन व्यूज़। रात को पेट में विक्स लगाइए, चर्बी को बर्फ की तरह पिघला देगी, मोर देन 7 मिलियन व्यूज़। रोज एक बार ये पी लो, 15 दिन में पेट कम हो जाएगा, मोर देन 500K views. वजन और पेट की चर्बी घटाएं सिर्फ 10 मिनट में, इसके भी व्यूज ऐसे ही थे मिलियंस में। मैं तो हैरान हो गया। इस तरह तो घर बैठे बैठे सारे पेट कम कर लेंगे। कोई धनिया का पानी पिला रहा है तो कोई पेट में विक्स लगवा रहा है। वीडियो देखकर ही वजन कम हो जाएगा तो फिर सुबह उठकर दौड़ेगा कौन, वॉकिंग कौन करेगा, एक्सरसाइज कौन करेगा? तो भाई कान खोलकर सुन लो, सुबह तो उठना ही पड़ेगा, भागना ही पड़ेगा, जिम जाना ही पड़ेगा, योग करना ही पड़ेगा और साथ में संतुलित भोजन भी करना पड़ेगा। There is no shortcut. कुछ पाने के लिए कुछ करना पड़ता है, हाथ पैर चलाना पड़ता है, पसीना बहाना पड़ता है। अब जब एजुकेशनल वीडियो देखना चाहा तो पहले ट्रेंडिंग वीडियोस देखा, उसके बाद और कुछ देखने का मन ही नहीं किया और मैं यूट्यूब से बाहर आ गया। पर वहां क्या देखा, how to study during lockdown, more than 1 million views. Topper बनने के कुछ tips, more than 2 million views. Lockdown में ऑनलाइन पढ़ाई कैसे करें, more than 50K views. 7 secret tips to score highest during lockdown, more than 50K। How to score 100% in CBSE in 5 minutes, more than 300K views. 90% ना आए तो नाम बदल दूंगा, मोर देन 1.7 मिलियन व्यूज। मैंने सोचा कि झूठ मूठ का इतना टेंशन लेता हूं, यहां तो सब दवा अवेलेबल है, ज्ञान का भंडार फैला हुआ है। रात को बड़ी अच्छी नींद आई। सोचा सुबह सुबह सबको बधाई दे दूं, तो आप सबको बधाई। आप सबको 90% लाने से कोई नहीं रोक सकता है।
हम टीचर्स और पेरेंट्स तो ख्वामखा परेशान हो रहे थे। जिसको 10th 12th पास किए साल भर भी नहीं हुए वो भी ज्ञान बांट रहे हैं और बच्चे उसे हाथों हाथ ले रहे हैं, क्योंकि बच्चों को उन लोगों की बात समझ में आती है। खैर, अब मैं मुद्दे पे आता हूँ। अच्छे से पास करना है ना, तो पहले इन वीडियो को देखना बंद करो। How to score search करने के बदले यदि उतनी देर स्टडी कर लोगे ना तो ज़्यादा फायदे में रहोगे। बार बार कह रहा हूँ, there is no shortcut to success. अच्छा, एक बात बताओ कि बीमार पड़ते हो तो दवा लेने किसके पास जाते हो? डॉक्टर के पास ना, या किसी के कहने पर कुछ भी खा लेते हो? तो तुम्हारे डॉक्टर कौन है? स्कूल के टीचर्स ना। तो वो जैसा कहते हैं वैसा करो, कोई दिक्कत हो तो उनसे बात करो। लॉकडाउन में पहले की तरह आपके टीचर आपके पीछे लगे नहीं रह सकते हैं, तो यहाँ आपको समझदारी के परिचय देना है। मैं यहाँ कोई नई बात नहीं कहना चाहता हूँ, ना कोई टिप्स देना चाहता हूँ, वही पुरानी आजमाई हुई बातें कह रहा हूँ। सेल्फ डिसिप्लिन बनना है, जो भी रूटीन बनाते हो उसको रिलीजियसली फॉलो करना है। स्कूल के रूटीन के साथ तालमेल बैठाते हुए अपना रूटीन बनाना है और कुर्सी टेबल पर बैठकर नियम पूर्वक पढ़ाई करना है। संतुलित भोजन करना है, रात को जल्दी सोना है, सुबह जल्दी उठना है, थोड़ा एक्सरसाइज भी करना है और समय बिल्कुल बर्बाद नहीं करना है। अपने सब्जेक्ट टीचर से बात करते रहें, उनकी बात फॉलो करें, इधर उधर की सुनना बंद करें। आपको 90% भी आपका हार्डवर्क ही दिलाएगा और टॉपर भी आपका हार्डवर्क ही बनाएगा। याद रखिए, बार बार कहता हूँ, उद्यमेन हि सिद्धंति कार्याणि न मनोरथे, न ही सुप्तस्य सिंहस्य प्रविशन्ति मुखे मृगाः। फिर मिलेंगे। Thank you.